हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल Taravati kitchens में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, हम चल रहे हैं आम की खट्टी मीठी चटनी बनाने। फ्रेंड्स, इस समय मार्केट में आम खूब आ रहा है तो आम की खट्टी मीठी चटनी आप इस तरीके से बना सकते हैं। और बहुत ही टेस्टी बनती है, बनने में भी बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है और चटनी तो बहुत टेस्टी बनेगी फ्रेंड्स। तो वीडियो शुरू करने चल रहे हैं। तो देखिए, चाम, चार आम ले लिए हैं, कच्चे आम हमारे हैं। तो देखिए, छील ले रहे हैं, उसका छिलका हम उतार देंगे पहले। तो सभी को अच्छी तरीके से पहले हमें छील लेना है। ये देखिए, इस तरीके से हम सभी आमों को छील लिए हैं पहले। फिर इसे हम ग्रेट करेंगे, मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट करेंगे। ये देखिए, ताकि मोटे मोटे लच्छे हमारे निकले तो उस तरीके से हम चटनी को बनाएंगे। तो देखिए, मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट कर ले रहे हैं और सभी आमों को अच्छी तरीके से हमें ग्रेट कर लेना है। ये देखिए आप, इस तरीके से हम ग्रेट कर लेंगे तो मोटे मोटे लच्छे हमारे निकलेंगे। तो हम इसी तरीके सारे आमों को ग्रेट कर लिए हैं। तो देखिए, पचफोरन लिए हैं, उसमें सौंफ, जीरा, मंगरेल, मेथी और धनिया, साबुत धनिया, और सभी को हम अच्छी तरीके से पहले भून लेंगे। तो देखिए, लो फ्लेम करके हमें भून लेना है। इसका मसाला हम तैयार करेंगे, क्योंकि ये मसाला डालने से ये चटनी हमारी खट्टी मीठी चटनी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ये मसाला हमें ज़रूर डालना है। तो ये पचफोरन इसे बोलते हैं, पांचों मसाला मिला के इसमें हम इसे भूनेंगे। तो देखिए, अच्छी तरीके से हमें भून लेना है। चलाते हुए देखिए, हम मसाले को भून लिए हैं। तो देखिए, निकाल लिए हैं, मसाला हमारा भुन गया है। तो हम इसे पीस लेंगे मिक्सर में, आप इसे कूट भी सकते हैं। तो देखिए, हम पीस लिए हैं। उसके बाद हम देखिए आम है, आम हमें देखिए 400 ग्राम हमारा आम है, तो हम 300 ग्राम चीनी डाले हैं और 100 ग्राम गुड़ को डाले हैं। हम अच्छी तरीके से मिला दे रहे हैं सभी को। देखिए, हम अच्छी तरीके से, अभी हम गैस ऑफ ऑन नहीं किए हैं, हम गैस बंद करके ही इन्हें मिला दे रहे हैं। इससे हमारी चटनी जो है बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो इस तरीके से हम बनाएंगे। तो देखिए, 300 ग्राम चीनी हमारा है और 100 ग्राम गुड़ है और 400 ग्राम हमारा आम है। तो देखिए, हम ये मसाला भी तैयार किए, इसे भी पीस लिए हैं और देखिए रख दिए हैं पकने के लिए। तो देखिए, हल्दी डाल दिए हैं आधा टीस्पून, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और आधा टीस्पून काला नमक और चला दे रहे हैं। और नमक डाले हैं स्वाद अकॉर्डिंग, बहुत ज़्यादा नमक भी नहीं डाले हैं। काला नमक सफ़ेद नमक दोनों हम थोड़ा-थोड़ा ही डाले हैं। तो मिला दे रहे हैं अच्छी तरीके से।
तो देखिए, धीमी आंच पे एकदम हम लो फ्लेम पे चटनी को पका रहे हैं और धीरे धीरे चटनी हमारी गाढ़ी होती जाएगी और पक जाएगी अच्छी तरीके से। तो आप देख पा रहे होंगे, ये देखिए चटनी हमारी बिल्कुल बनके तैयार हो गई है, आप देख पा रहे होंगे। अभी हल्का और गाढ़ी है तो हम इसे थोड़ा सा और सूखने देंगे। तो देखिए जो मसाला हमारा है उसे हम डाल दे रहे हैं, जो हम पीसे हैं तो इसे मिला दे रहे हैं। मसाला डालने से बहुत ही टेस्टी ये चटनी बनती है। तो एक बार आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट करें और चैनल को प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और फेसबुक पे देख रहे हैं फ्रेंड्स तो फॉलो करें। तो देखिए मसाले को हम अच्छी तरीके से मिला दिए हैं, क्योंकि मसाला हमारा भुना है तो हमें बहुत ज़्यादा इसे भी नहीं पकाना है, क्योंकि पक भी गई है हमारी आम की खट्टी मीठी चटनी। तो देखिए चला दिए हैं, हल्का सा मिर्च से सूखने देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे कितना अच्छा है आम की चटनी हमारी बनके तैयार हुई है।